तो गाइस शुरुआत करते हैं BIG NEWS से। सबसे पहले BIG NEWS निकल के आ रही है ओके कॉइन एक्सचेंज, जो कि जापान के एक बहुत ही बड़ा एक्सचेंज है। इन्होंने यहाँ पर Shiba Inu की लिस्टिंग को लेके कुछ ट्वीट डाला है। दरअसल में इन्होंने यहाँ पर बोला है भाई 2023 फरवरी के बीच में ये Shiba Inu को लिस्ट करने जा रहे हैं अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर। चलिए यहाँ पर आप देख भी सकते हैं, in February 2023 at OK coin Japan we plan to list Shiba Inu. और ये बहुत ही बड़ी BIG NEWS है पूरी की पूरी शिबा आर्मी के लिए, क्योंकि जापानीज जो पीपल है यहाँ पर वो क्रिप्टो करेंसीज में अभी तक बिटकॉइन और इथेरियम पे ही मैक्सिमम ट्रेड करते आए हैं, लेकिन अब यहाँ पर मेम टोकन लिस्ट होने के बाद वो इस पे भी ट्रेड करना स्टार्ट कर देंगे, जिससे जो हमारी टोटल सप्लाई है उसको तो फर्क पड़ेगा पड़ेगा, साथ के साथ यहाँ पर बर्निंग रेट भी बढ़ जाएगा। दूसरी तरफ Shiba Inu ने यहाँ पर लगभग तेरह घंटे पहले Shiba द मेटावर्स के एक रीट्वीट डाला है। दरअसल में हमारा एक वैगमी टेम्पल का प्रोजेक्ट था जो आपको पता होगा, तो यहाँ पर उस प्रोजेक्ट को आज कुछ इमेजेस के साथ यहाँ पर दर्शाया गया है। तो अगर मैं आपकी रियल इमेजेस दिखाऊं वैगमी प्रोजेक्ट की, तो आप यहां पर देख सकते हो ये प्रोजेक्ट के रियल इमेजेस है। तो गाइज नेक्स्ट BIG NEWS निकल के आ रही है ओके एक्स एक्सचेंज की तरफ से, जहां पर इन्होंने एक्सआरपी साथ किया Shiba Inu के लिए फ्लेक्सिबल स्टेकिंग को लॉन्च किया है। चलिए इसको पूरा डिटेल से समझते हैं। यहां पर देख सकते हैं OKX users now can stake Shiba and XRP to earn highly flexible staking rewards. और साथ के साथ इन्होंने ऑफिशियली ट्विटर हैंडल पेज पे भी इस ट्वीट को पोस्ट किया है, introducing our new upgrade of OKX on gold rush staking with more flexibility. और यहाँ पर देख सकते हैं आप स्टेकिंग के बीच में Shiba, Shiba token को, F I L, file coin, Doge coin, L T C और XRP और रिपल कॉइन का भी यूज कर सकते हो यहाँ पर। तो ये भी बहुत ही अच्छी BIG NEWS है पूरी पूरी शिबा आर्मी के लिए। साथ के साथ एक यहाँ पर व्हेल अकाउंट है जिन्होंने लगभग 2.8 ट्रिलियन Shiba Inu tokens को होल्ड करके रखा है, और इसी कारण ये थर्टी सेकेंड यानी 32 यहाँ पर बिगेस्ट व्हेल अकाउंट बन चुके हैं। अगर मैं बात करूँ इनके 2.87 ट्रिलियन Shiba Inu की वर्थ की, तो वो लगभग 26.29 मिलियन यूएस डॉलर्स यहाँ पर वर्थ बन जाती है। अब बात करते हैं मार्केट की, उससे पहले एक बार हम बर्निंग की रिपोर्ट जान लेते हैं। और होल्डिंग में अभी आपको दिखाया है, होल्डिंग में इथेरियम व्हेल की और होल्डिंग की रिपोर्ट अगर लेटेस्ट दिखाऊं तो लगभग छः घंटे पहले की रिपोर्ट है। टॉप हंड्रेड इथेरियम व्हेल की होल्डिंग में नंबर वन पे Shiba Inu बना हुआ है, और टॉप थाउजेंड में भी नंबर वन पे Shiba Inu, टॉप फाइव थाउजेंड में भी, टॉप एट थाउजेंड में भी Shiba Inu नंबर वन पे लगातार बना हुआ है यहाँ पर। दूसरी तरफ बर्निंग की बात कर लेते हैं, फिर बात करेंगे यहाँ पर मार्केट की। बर्निंग की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं पिछले 24 घंटे में 3.3 मिलियन Shiba Inu tokens को बर्न किया गया है फोर डिफरेंट डिफरेंट ट्रांजैक्शन के थ्रू।
और बात करो अगर बीते हुए एक घंटे की या पास्ट आवर की, तो यहाँ पर देख सकते हैं लगभग वन मिलियन Shiba Inu tokens को बर्न किया सिर्फ एक सिंगल ट्रांजैक्शन में लगभग तेईस मिनट पहले, यानी यहाँ पर बर्निंग लगातार बढ़ती हुई पंप करती हुई नजर आ रही है। अब बात करते हैं मार्केट की। सबसे पहले ओवरऑल मार्केट, फिर Shiba Inu के प्राइस में। ओवरऑल मार्केट की बात करें तो आज लगभग प्लस में ही चली है ओवरऑल मार्केट, माइनस में इतने ज़्यादा ड्रॉप देखने को नहीं मिला। करंटली बात करें यहाँ पर देख सकते हैं 1.28% का प्लस में एक पंप लिया हुआ है ओवरऑल मार्केट ने। बिटकॉइन की बात करें तो बिटकॉइन लगभग दो परसेंट प्लस में था पिछले चौबीस घंटे से और पिछले एक घंटे से point zero seven percent minus में। सेम वे में इथेरियम पिछले चौबीस घंटे से दो परसेंट प्लस में था और पिछले एक घंटे से point zero seven percent minus में। नजर डाले Shiba Inu पे, Shiba Inu भी करंटली पॉइंट सेवनटीन परसेंट से प्लस में चलता हुआ नजर आया। हालांकि आज Shiba Inu का प्राइस लगातार पंप करता हुआ नजर आया, माइनस में सिर्फ थोड़ा सा सुबह का टाइम था, बाकी लगातार पंप करता हुआ नजर आया। रैंक की बात करें अभी हम पंद्रह रैंक पे बरकरार रहे हैं। यहाँ पर प्राइस ग्राफ आप देख सकते हैं, सिर्फ सुबह फ्लक्चुएशन देखने को मिलता माइनस में, उसके बाद न्यूट्रल लाइन से लगातार Shiba Inu का प्राइस पंप करता हुआ नजर आया। हालांकि पंप करने के बाद वो डंप डाउन हुआ, लेकिन फिर पंप किया, फिर डंप डाउन हुआ और फिर से पंप करता हुआ नजर आया। कारण रहता है मैक्सिमम इंस्टेंट प्रॉफिट, क्योंकि जितने भी यहाँ पर यूजर्स हैं, सबसे पहले एक बार ट्रेडिंग वॉल्यूम मैं आपको दिखा देता हूँ, फिर बात करते हैं इसके ऊपर। तो ट्रेडिंग वॉल्यूम देख सकते हैं यहाँ पर पॉइंट जीरो टू परसेंट से बढ़त बनाए हुआ है, बल्कि प्राइस में भी चेंज देखने को मिल रहा है जो बहुत कम देखने को मिलता है। हालांकि पॉइंट जीरो टू परसेंट कम है, लेकिन ये बढ़ता चला जाएगा धीरे धीरे धीरे, मतलब मैक्सिमम यूजर्स को परचेज करते हुए नजर आएंगे। मेन चीज़ है यहाँ पर आप देख सकते हैं पर जिन लोगों ने माइनस में परचेज किया उन्होंने इस पीक पे जाके सेल आउट कर दिया और सेल आउट करने के बाद प्राइस में गिरावट देखने को मिली, क्योंकि यहाँ पर क्या जैसे ही सेल आउट किया तो गिरावट तो ऑब्वियसली बात थी। उसके बाद गिरावट देखने के बाद फिर से थोड़ी ट्रेडिंग स्टार्ट हुई, फिर से जिन पीपल ने यहाँ परचेज किया उन्होंने इधर सेल आउट कर दिया, सारे के सारा इंस्टेंट प्रॉफिट कमाने के लिए यहाँ पर। और यही खेल यहाँ पर चला, माइनस हुआ फिर प्लस, फिर परचेजिंग हुई, फिर ज़्यादा परचेजिंग की गई, फिर सेल आउट हुआ, फिर परचेजिंग हुई, फिर यहाँ पर से सेल आउट हुआ, गिरावट देखने को मिली, फिर परचेजिंग, फिर गिरावट देखने को मिली और फिर से परचेजिंग अभी आपने देखा ट्रेडिंग वॉल्यूम में स्टार्ट हो चुकी है यहाँ पर। तो यही चीज़ रहता रहता है इंस्टेंट प्रॉफिट कमाने के चक्कर में। तो भाई यही थे इस वीडियो में। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। और आपको क्या लगता है भाई ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में क्या हम वन सेंट को रीच कर पाएंगे या फिर नहीं, कमेंट करके जरूर बताइए। Thank you guys.